Hello friends, welcome to the Craft Tales with Manisha. The Craft Tales with Manisha में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और अगेन मैं लेकर आ गई हूँ कार्डबोर्ड। एक्चुअली मुझे लगता है मुझे इसकी जो प्लेलिस्ट है उस पर कार्डबोर्ड सीरीज़ ही रख देना चाहिए, क्योंकि एक कार्टन से मैंने बहुत सारी चीज़ें बनाई हैं एंड अभी भी इसके छोटे-छोटे टुकड़े हैं जिनको मैंने कलेक्ट करके रखा है कि मैं उनसे कुछ और बनाने वाली हूँ और मैं ज़रूर बनाऊँगी और आप सभी के साथ शेयर भी करूँगी। और इसके साथ कुछ ने-, नेचुरल चीज़ें जो कि मैं गार्डन से कहीं रास्ते से चलते चलते दिख जाती हैं, जो मुझे लगती हैं कि इनको मैं क्राफ्ट में यूज़ कर सकती हूँ, तो वो चीज़ें मैं यूज़ करूँगी और बहुत ही ईजी सा क्राफ्ट बनाने वाली हूँ। मीन्स, uh, हम अगर अपना थोड़ा सा ध्यान, uh, बाकी की चीज़ों से, जो बोलते हैं ना कि फालतू की चीज़ों पे ना लगा के कहीं पे उसको, इनोवेटिव बनाएं, कुछ ऐसा करें कि देखने में भी अच्छा लगे और अपने मन को खुशी मिले, तो हमें वो चीज़ें थोड़ा-थोड़ा अपने लाइफ में प्रैक्टिस करते रहना चाहिए। एक्चुअली कुछ चीज़ें एकदम से नहीं आती हैं, टाइम बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है आगे एंड उसके साथ ही साथ हमारी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस हैं जिनको हमें ना चाहते हुए भी आ, बोलते हैं ना कि हमें नहीं करना है, लेकिन फिर भी हमें करना पड़ता है। जैसे कि आजकल हम मोबाइल या सोशल मीडिया या जो बोलते हैं कि ऑनलाइन रहना, यूट्यूब देखना, वो ज़्यादा करते हैं। पहले सिर्फ इतना होता था कि हम कुछ सीखने और जानने की कोशिश में चीज़ें देखते थे और करते थे। अगर हमें कुछ सर्च करना है तो हम जाते थे, हमें कुछ सीखना है, क्योंकि यूट्यूब से हमें बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है। लेकिन आजकल हम कुछ भी करते हैं और जो वो दिखा रहे हैं वो लोग भी तो कुछ कर रहे हैं ना। आपने कभी सोचा है कि अगर हम किसी की छोटी सी रील्स या वीडियो कुछ देख रहे हैं तो वो हम हमारे तक जो पहुंच रहा है वो क्यों पहुंच रहा है, और उसके करने के पीछे सबसे बड़ी बात होती है उसको करने के पीछे का कारण, कि अगर किसी ने स्टोरी वाली रील डाली है, छोटे-छोटे शॉर्ट्स वीडियोस बनाते हैं, तो उनसे हमें क्या सीखने को मिलता है। आजकल के बच्चे बहुत स्मार्ट हैं, वो स्मार्टली सब कुछ हैंडल करते हैं। लेकिन अगर आप टाइम का सही से यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप सिर्फ देखते हैं और उस चीज़ को अपने अंदर नहीं ला पा रहे हैं। अगर सोचो किसी छोटे बच्चे ने 16 इयर्स में कोई ऐसा इनोवेशन करता है, कोई ऐसी चीज़ लाके आपके सामने रखता है कि जिससे पूरी दुनिया हैरान हो जाती है, तो ये भी करने वाला तो वो छोटा सा 16 इयर्स का ही माइंड है ना। उसने अपनी एनर्जी कहाँ पे लगाई? यहाँ पे बात आती है कि हम अपनी एनर्जी को किस डायरेक्शन में लेके जा रहे हैं, कितना यूज़ कर रहे हैं। क्योंकि हर किसी के अंदर एक अलग एनर्जी होती है, उसका एनर्जी लेवल उसको ही पता होता है और उसको वो कैसे यूज़ करेगा ये भी उसके अंदर के ही गुण हैं।
स्मार्टली करना है और वो उसको कर सकता है। तो यहाँ पे पॉइंट क्या है? पॉइंट है हमें जागरूक रहने की, हमें अपनी नज़र कहाँ पे रखनी है वो इम्पोर्टेंट है कि हम अपने आसपास हो रहे हैं, जितनी भी परिस्थिति है हमारे आसपास जो भी हो रहा है उस पर हमें ध्यान रखना चाहिए अपने काम को करते हुए। और जो हमें उनसे सीखने को मिलता है वो कभी नहीं छोड़ना चाहिए, हमें सीख ज़रूर लेनी चाहिए। सीखने में कोई बुराई नहीं है और सीखने की कोई उम्र नहीं होती। मैं भी सीख रही हूँ और क्या बोलते हैं कि एक मिडिल एज में भी आके या हम और जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं अच्छी अच्छी चीज़ें सीखते जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें सीखते जाते हैं। कई बार होता है कि हमें लाइक लाइफ के कुछ बैड एक्सपीरियंसेस भी होते हैं, लेकिन वहाँ भी हमें वो कुछ ना कुछ सिखा के ही जाता है। तो ज़रूरी नहीं कि हम हर टाइम काम करते रहें, बट अगर हम अपने जीवन में या अपने पूरे दिन भर में एक भी छोटा सा काम कर लें तो वो हमारे मन को अगर सेटिस्फेक्शन देता है और खुशी देता है तो वो बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। इम्पॉर्टेंट है कि अपने लिए जीना है और अपनी लाइफ को बेस्ट बनाना है और उसके लिए अपने माइंड को हमेशा फ्री रखना है बेकार की बातों से, बेकार की चीज़ों से। अपने साथ जी जिए सॉरी अपने साथ जी लीजिए और थोड़ा सा टाइम अपने आप को दीजिए, अपने से बात करने का। फ़ोन को बंद करके एक तरफ रख दीजिए। ज़रूरी नहीं कि हम हर टाइम फ़ोन से ही सीखें, हमें अपने आप से भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है। कभी प्रैक्टिकली करके देखिएगा, मैं कर रही हूँ और मेरी कोशिश जारी है कि थोड़ा टाइम अपने साथ जीऊँ, अपने लिए जीऊँ और फिर जो निकल के आता है वो कुछ ऐसी ही क्रिएटिविटी निकल के आती है। होप आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।